एनसीईआरटी ने बाबरी विध्वंस और रथ यात्रा को लेकर अपने सिलेबस में बड़ा बदलाव किया है। विभाग ने भगवान राम से लेकर बाबरी मस्जिद, रथ यात्रा, कार सेवा और विध्वंस के बाद की हिंसा की जानकारी को हटा दिया है। बारहवीं क्लास की पॉलिटिकल साइंस के सिलेबस में अयोध्या से जुड़ी कई चीजों को लेकर कई बड़े बदलाव किए गए हैं, जिसमें बाबरी मस्जिद नाम की जगह इसे तीन गुंबद वाली संरचना लिखा गया है। सबसे पहले आपको बताते हैं बारहवीं क्लास की इस किताब में क्या-क्या बदला गया है। पहले इस किताब में यह पूरा मामला अयोध्या विवाद के नाम से लिखा हुआ था, अब इसे अयोध्या मुद्दा लिखा गया है। इसके अलावा किताब में बाबरी मस्जिद शब्द का इस्तेमाल किया गया था, जिसे हटाकर उसकी जगह तीन गुंबद वाली संरचना का जिक्र किया गया है। और अयोध्या विवाद से जुड़े टॉपिक को चार पेज की जगह दो पेज में समेट दिया गया है। इसके अलावा बीजेपी की रथ यात्रा, कार सेवक और सांप्रदायिक हिंसा जैसे सभी संदर्भ हटा दिए गए हैं। अब इस मुद्दे पर अलग-अलग रिएक्शंस भी सामने आ रहे हैं, जहां राम जन्मभूमि मंदिर के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास जी का कहना है एनसीईआरटी ने अच्छा काम किया है। वहीं दूसरी ओर ऑल इंडिया मुस्लिम जमात के अध्यक्ष मौलाना शाहबुद्दीन बरेलवी ने इस फैसले का विरोध जता दिया है। उन्होंने कहा एनसीईआरटी मुसलमानों के निशान मिटाना चाहती है।
भी कर रहे हैं वह जो सही है और यथार्थ है। उस यथार्थ को नकार करके कुछ नहीं कहा जा सकता और जो यथार्थ है उसी को लेकर और उसी के संदर्भ में यह पुस्तक प्रमाणित होगी और लोगों को और जो हमारे विचारक हैं लोग, उनको भी सहमति लेना पड़ेगा, तभी यह आगे चल करके यह कार्य में जैसे कि पाठ्यक्रम में लगाया जा सकता है।
ये फैसला मंदिर मस्जिद का जो रहा, जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर दिया तो पूरे देश के मुसलमानों ने सम्मान किया, हमने भी सम्मान किया। देश में एक पत्ता नहीं हिला। अगर सरकार ने जो भी काम किया है, चाहे जो है कोर्ट ने, चाहे कानून से हुआ है, चाहे सरकार ने किया है, बेहतर किया है। जिन लोगों की सोच है कि इन, इन बातों को दोहराई न जाए, हम उसको बेहतर मानते हैं।
बाबरी बाबरी कभी कभी कुछ था ही नहीं, और राम मंदिर था, राम जी की जन्मभूमि थी, बन करके तैयार भी हो चुका है, निश्चित है। अच्छा, ये सब हटा देना चाहिए, बढ़िया है, ठीक है।
मुगल बादशाहों की जो तारीखी इमारतें थीं उनको भी हटा दिया गया है। तो ये दरअसल इतिहास के साथ छेड़छाड़ की जा रही है। निहायत ही अफसोसनाक बात है कि देश में एक ऐसी सोच और एक ऐसी फिक्र डेवलप हो रही है जो इतिहास हिंदुस्तान का खास तारीख है, उस तारीख को मिटाया जा रहा है, उसको खुरचा जा रहा है, उसको धुंधला किया जा रहा है।
इस पूरे मामले पर एनसीईआरटी निदेशक दिनेश प्रसाद सकलानी का भी बयान सामने आया। उनका क्या कुछ कहना है वो भी आपको बता देते हैं। एनसीईआरटी का यह कहना है कि हमें स्कूली पाठ्य पुस्तकों में दंगों के बारे में क्यों पढ़ाना चाहिए। एनसीईआरटी निदेशक यह भी कह रहे हैं कि हम सकारात्मक नागरिक बनाना चाहते हैं, ना कि हिंसक और अवसादग्रस्त व्यक्ति। समय के साथ पाठ्यक्रम में बदलाव सही है, हम हिंसा को बढ़ावा नहीं देना चाहते, इसीलिए अयोध्या मामले को अपडेट किया गया है। एनसीईआरटी ने भले ही अपना बयान जारी कर दिया, लेकिन मामले पर अब सियासत भी जमकर देखने को मिल रही है। एक तरफ जहां बीजेपी इस फैसले को सही बता रही है, दूसरी तरफ कांग्रेस का यह कहना है मुद्दों से भटकाने के लिए पाठ्यक्रम में बदलाव किया जा रहा है।
कांग्रेस की सरकारों ने एनसीईआरटी पर दबाव बना करके उनके जो लेखक थे उन्होंने गलत दृष्टि से, सांप्रदायिक भावना बढ़ के उस दृष्टि से उसको राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में यह विषय नहीं सम्मिलित किया गया था। इसलिए एनसीईआरटी ने मुझे लगता है कि बच्चों के मन में सकारात्मक भाव आए, निर्माण का भाव आए और भारत के प्रति गौरव का भाव कैसे पैदा हम बच्चों में कर सकें, उस प्रकार के विषयों में परिवर्तन किया गया है।
मुझे लगता है मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री को ये ध्यान रखना चाहिए कि रोजगार पे ध्यान दे, किस तरीके से लोगों को रोजगार मिलेगा, शिक्षा कैसी गुणवत्ता होगी। सिर्फ घृणा, नफरत और इतिहास बदलने के लिए कोशिश करने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि ना कि इस तरीके से कि हम कॉम्पीट कैसे करें। मध्य प्रदेश का एक विश्वविद्यालय बता दें जो टॉप हंड्रेड विश्वविद्यालय के अंदर आता हो, मध्य प्रदेश के अंदर हम कैसे गुणवत्तापूर्वक शिक्षा देंगे, इसके ऊपर बात कर ले। इतिहास पहले खुद पढ़ ले, उसके बाद बात करें।
बार बार ये तथ्य सामने आया है कि इतिहास को तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुत किया गया, अत्याचारी अनाचारी थे उनको महान बताने का प्रयास हुआ। देश के जो वास्तव में देश के लिए जो काम करने वाले लोग हैं उनके बलिदानों को छुपाया गया और धीरे धीरे करके नई शिक्षा नीति में देश के वास्तविक इतिहास को बताने का प्रयास हो।
एनसीईआरटी की किताबों से बाबरी राम जन्मभूमि मुद्दा गायब करना, प्रेस रिव्यू को पाठ्यक्रम से हटाना भारतीय जनता पार्टी के इतिहास बदलने के एजेंडे को प्रमाणित करता है। अपने चेहरे में पुती कालिख को साफ करने का कुत्सित प्रयास आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी पाठ्यक्रमों में बदलाव करके इतिहास से छेड़छाड़ करके करने का कुत्सित प्रयास कर रहे हैं।
जो इतिहास पढ़ाया जाता है, बताया जाता है, उसको लेकर वक्त वक्त पर बहस पहले भी छिड़ी है, आज भी छिड़ी है, और जनता इसको लेकर क्या सोचती है यह भी बड़ा सवाल है। इसलिए ध्यान से सुनिए, हम सवाल पूछेंगे। हमारे साथ आज इस चर्चा में जुड़ रहे हैं एजुकेशन एक्सपर्ट डॉक्टर जवाहरलाल सूर्य शेट्टी, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो वहीं हमारे दुर्ग से एक सहयोगी जुड़ गए हैं हितेश शर्मा, मैं उनसे भी बात करूंगा, उनके साथ कुछ युवा मौजूद हैं। डॉक्टर जवाहरलाल, मैं आपके पास आऊं उससे पहले जरा हम युवाओं से पूछ लेते हैं कि उनके मन में क्या चल रहा है इतिहास को लेकर, जिस तरह से एक बार फिर से बहस छिड़ गई है, सिलेबस में बदलाव को लेकर क्या चर्चा उनके बीच हो रही है। हितेश शर्मा, जरा बात कीजिए युवाओं से।
जी देखिए, बिल्कुल मेरे साथ जो युवा मौजूद है, चिराग एक युवा है जो हमें बताएंगे एनसीईआरटी में के जो नियम है उसमें बदलाव हो रहा है, किस तरह से देख रहे हैं इसे?
देखिए, कहीं ना कहीं भाजपा भाजपा जो है मूल मुद्दे से हटके, जो मूल मुद्दे हैं देश के, उन सब मुद्दे के हटके जो भाजपा बे, बेबुनियाद बातें और बेबुनियाद बहस के ऊपर अपनी बात रखती आ रही है।
तेज बोलो।
जहां तक एनसीईआरटी के मुद्दा है, एनसीईआरटी में भाजपा क्या हटाना चाह रही है? भाजपा गुजरात के दंगों को हटाना चाह रही है। भाजपा यह कह रही है कि गुजरात के दंगे हुए वह अब एनसीईआरटी की बुक में नहीं आ सकती, वो अपने अपने जो कालिक पोते हुए हैं उन्हें वह हटाना चाहती है, वह इतिहास के साथ छेड़छाड़ करना चाह रही है।
शब्दों के चयन को थोड़ा बदलने की जरूरत है। मुझे डाउट है कि ये युवा किसी सियासत पार्टी से तो नहीं जुड़े हुए हैं, मुझे डाउट हो रहा है, जरा एक पूछ लीजिए जरा।
भाजपा ये क्यों नहीं चाह रही है कि जो पहले सब पाठ्यक्रम पढ़ चुके चाहती
नहीं देखिए, बिल्कुल नहीं। जी जी, ये किसी सियासी
शब्दों का चयन मेरे को लगता है कि उसमें एक मर्यादा जरूरी है, जब भी कोई पक्ष रखे, वो जनता हो, नेता हो, कोई भी हो।
जी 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 जी, ये आम जनता है, युवा वोटर है और पहली बार ही इन्होंने अभी वोट दिया है, किसी सियासत सियासी पार्टी से नहीं है।
ठीक है,
एनसीईआरटी को लेकर के जो बदलाव की बात सामने आ रही है उस पर बताइए, सियासत वाली बातें ना करें, कांग्रेस बीजेपी वाली बात।
ये यहाँ कांग्रेस और बीजेपी की बात नहीं, यहाँ सिर्फ एक आम जनता की बात है कि आप आपको वह क्यों हटाना है पाठ्यक्रम। देश, मेरा ये मानना है कि एक देश गुलदस्ते की तरह है, गुलदस्ते में विभिन्न तरह के रंग हो गए तब वो गुलदस्ता बनता है। हर प्रकार के रंग होने चाहिए, वो हिंदू मुसलमान, हिंदू होगा, मुसलमान होगा, बौद्ध होगा, क्रिश्चियन होगा, बुद्धिस्ट होगा, सब अलग अलग रंग होंगे तब एक गुलदस्ता बनता है। तो भारत देश एक सुंदर गुलदस्ते की तरह है, बातें होंगे, सब तरह के इतिहास होंगे, सब तरह की उनमें अवधारणाएं होंगे, आप उसको हटा।
ठीक है, अब मैं जरा डॉक्टर जवाहरलाल जी से रिएक्शन ले लेता हूं। डॉक्टर जवाहरलाल जी, एक बार फिर वो वक्त आया है जो इतिहास पहले पढ़ाया गया था, आगे जो पढ़ाया जाएगा, इस पर एक बहस छिड़ गई है। कोई इसके पक्ष में बयान दे रहा है, कोई विपक्ष में बयान दे रहा है। आपके नजरिए से बतौर एजुकेशन एक्सपर्ट, अब अयोध्या विवाद शब्द ले लेते हैं, ये अयोध्या मुद्दा बदल गया है, इसे आप किस तरह से आंकते हैं, देखते हैं और क्या संदेश जा रहा है जनता के बीच?
ओके, चूंकि इसमें मैं राजनीति नहीं देखूंगा तो दो चीज़ें हैं।
हम्म
एक तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति के हिसाब से बारहवीं को का पाठ्यक्रम 20% कम कर दिया गया है। इसका मतलब हर चैप्टर में अगर चार चैप्टर इसके थे तो दो चार चैप, चार पेज का एक चैप्टर था तो उसको दो पेज कर दिया गया है। तो उस लिहाज से कुछ कटौती हुई है पाठ्यक्रम में, ये तो मैं मान रहा हूँ। दूसरी बात है, ये ज़रूरत है राजनीतिक पार्टियों को भी देखने की कि ये राजनीति शास्त्र की किताब है, ना कि इतिहास का, कि इतिहास बदल दिया गया है। तो इसको उस नज़रिए से ना देखें। बच्चों को राजनीति शास्त्र में क्या पढ़ना चाहिए और उससे वो क्या ले जाएंगे घर, उसमें हिंसा होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, क्या हटाना चाहिए क्या नहीं हटाना चाहिए, ये विषय विशेषज्ञ पे छोड़ देना चाहिए। मगर राजनीति शास्त्र में अगर मैंने कुछ ऐसा लिख दिया उसमें कि दंगे हो गए, भड़क गए या कार सेवा निकली, गोलियां चली, तो ये चीज़ें जो हैं ये वहाँ पे नहीं होनी चाहिए।
हम्म
तो मुझे लगता है कि यहाँ तक कि पाठ्यक्रम में जो कमी की गई है वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुरूप है, इसमें राजनीति नहीं देखनी चाहिए।
हम्म डॉक्टर जवाहरलाल जी, आपने एनसीईआरटी का पक्ष भी सुना, शांति का पक्ष और हिंसा, इन दोनों बातों को उन्होंने रखते हुए पक्ष रखा। लेकिन दूसरी तरफ सियासतदानों के जो बयान सामने आ रहे हैं, इसे हिंदू मुसलमान जुड़कर देख रहे हैं, क्या यह मुद्दा गरमाएगा या फिर सही शिक्षा, सही तथ्य, सही तर्कों के साथ इतिहास की जानकारी छात्रों तक पहुंचनी चाहिए?
नहीं, सही शिक्षा पहुंचनी चाहिए, राजनीति नहीं होनी चाहिए शिक्षा में, ये तो बातें कही जाती हैं।
हम्म
दो चीज़ें जो इसमें गलत दिखती हैं, जो सही था वो मैंने पहले बता दिया, जो गलत है कि चूंकि बाबरी मस्जिद हमारे इतिहास का एक भाग है, उसको हटा के तीन गुंबद वाला जो संरचना है वो लिखने का कोई मतलब नहीं दिखता। सबको पता था कि वहाँ राम लला का जन्मस्थल है, उसको तोड़ के बनाया गया है, तो उसको हटाने से भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, उसको रखने से भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, रखने हटाने की ज़रूरत नहीं थी।
हम्म हम्म
एक दूसरा है कि एनसीईआरटी के जो डायरेक्टर हैं उन्होंने जो कहा है उसमें से जो आपने नहीं बताया वो ये है कि उन्नीस सौ चौरासी के दंगों को क्यों नहीं शामिल किया गया पाठ्यक्रम में, उन्होंने ये कहा था, तर्क दिया था।
हम्म हम्म
तो मेरा कहना है वो बिल्कुल बात सही थी उनकी कि उस समय आपने सवाल क्यों नहीं उठाया, लेकिन एज ए ऑफिशियल उनको किसी राजनीति में नहीं पड़ना चाहिए, इस तरह के बयान नहीं देना चाहिए। हालांकि वो बात सत्य है कि उन्नीस सौ चौरासी के दंगे नहीं हैं पाठ्यक्रम में।
ठीक है डॉक्टर जवाहरलाल, इतिहास कहीं ना कहीं ऐसा विषय है जिसको लेकर तर्कों की कसौटी पर और क्या कुछ हुआ था उस कसौटी पर बहस पहले भी होती रही है, आगे भी होती रहेगी, ये कभी खत्म नहीं होगी। कम से कम ये संकेत तो हमें मिलते ही हैं, फिर चाहे उस सिलेबस में बदलाव की बात हो या फिर राजनीतिक बयानों की बात हो। हितेश, जानकारी के लिए शुक्रिया और डॉक्टर जवाहरलाल Zee MPCG से Mudda to Hai मैं बात करने के लिए आपका भी शुक्रिया।